अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, डायरेक्टली सेकंड पार्ट देख रहे हो तो आई बटन पर मैं वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके आप फर्स्ट पार्ट देख लो, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे रहा हूँ फर्स्ट पार्ट का, आप उधर से क्लिक करके देख सकते हो। अगर आप फर्स्ट पार्ट देख लोगे तभी अच्छे तरीके से आपको सेकंड पार्ट समझ आएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि stocks में आप इस strategy का यूज़ कैसे करोगे इंट्राडे में, और इन दी एंड आपको बताऊंगा निफ्टी और banknifty में option buying plus option selling कैसे कर सकते हो, वो भी इंट्राडे में। तो सबसे पहले stocks का बताता हूँ। अब यहाँ पर जो स्टॉक है ना वो मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। स्टॉक सेम ही रहने वाला है, बजाज फिनसर्व। जो टाइम फ्रेम है वो पाँच मिनट का हो गया है। इस strategy का यूज़ आप सिर्फ शॉर्ट सेलिंग के लिए करोगे, ठीक है, आप बाइंग के लिए बिल्कुल भी नहीं करोगे stocks के अंदर। याद रखना, stocks के अंदर सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करोगे आप इंट्राडे में, टाइम फ्रेम पाँच मिनट। नेक्स्ट, जब भी आप इंट्राडे में ट्रेड लोगे stocks के अंदर तो आप दस बजे से पहले पहले ही ट्रेड ले लोगे, ठीक है। दस बजे से पहले आपने ट्रेड ले लेना है। और आप री एंट्री कब करोगे? दिन में सिर्फ एक बार। तो टोटल stocks के अंदर आप सिर्फ दो ट्रेड लोगे, एक सिंगल स्टॉक के अंदर सिर्फ दो बार ट्रेड लोगे। पहला ट्रेड दस बजे से पहले पहले, नौ से लेकर दस बजे के पहले पहले, और दूसरा ट्रेड दस बजे के बाद, मतलब जब भी आपको मिलता है। तो पहला जो ट्रेड है वो दस बजे से पहले होना चाहिए। और जब आप शॉर्ट सेलिंग कर रहे हो इनके अंदर तो मिनिमम आप वन इस टू थ्री का रिस्क रिवार्ड लेके चलोगे, मिनिमम वन इस टू थ्री और वन इस टू फोर भी लेके जा सकते हो, बट स्टार्टिंग में वन इस टू थ्री लेके जाओगे आप। और आप इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हो तो ओवरऑल मिनिमम आप पाँच ट्रेड लोगे इंट्राडे में, ठीक है। ओवरऑल सिर्फ एक स्टॉक के अंदर बात नहीं कर रहा हूँ, एक स्टॉक में तो सिर्फ आपने दो ही ट्रेड लेना है, बट ओवरऑल कम से कम आप पाँच से लेकर छः ट्रेड लोगे। इससे जो प्रोबेबिलिटी है पैसे बनने की वो ज़्यादा हाई हो जाती है। और जो आप स्टॉक सेलेक्ट करोगे वो सिर्फ होने चाहिए एफ एन ओ के stocks, ठीक है। इनके अंदर ही आप ट्रेड करोगे और कोई भी स्टॉक आप नहीं लोगे। और लास्ट स्टेज, अगर कैंडल का साइज बहुत बड़ा है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप ट्रेड नहीं लोगे, क्योंकि फिर आपका जो स्टॉप लॉस है बहुत बड़ा हो जाएगा, क्योंकि मैं उसके हाई पर ही आपको स्टॉप लॉस रखने को बोलूँगा। क्या बोल रहा हूँ समझ नहीं आ रहा, वेट आपको समझा देता हूँ। अब मैं आपको सबसे पहले एंट्री वगैरह बताता हूँ। तो यहाँ पर मैंने क्या बोला था, आप सिर्फ शॉर्ट करके प्ले करोगे, ठीक है, बाइंग का तो ऑप्शन ही नहीं है। तो यहाँ पर आप देखोगे ये जो लाइन है ये डे का स्टार्टिंग है, इसको मैं वन सेकेंड एक मैं भी एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। पूरे दस बजे पर एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करता हूँ, ऑल्ट प्लस वी, इसको मैं थोड़ा सा कर देता हूँ डार्क। यहाँ पर एक जो पतली सी लाइन है ये डे का स्टार्टिंग है, और ये जो ब्लू मोटा सा लाइन है ये दस बजे का टाइम है। ये हमें एक रिमाइंडर की तरह है कि दस बजे से पहले पहले हमने ट्रेड लेना है। तो इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। अब यहाँ पर आपने कैसे ट्रेड करना है, आपने देखना है कि जो कैंडल है ना वो 5 EMA के ऊपर हो, ठीक है, और कैंडल का जो लो है वो 5 EMA को टच ना करे। जो मंथली टाइम फ्रेम पर मैंने बताया था वो हाई था कैंडल का कि EMA को टच ना करे, इधर मैं ऑपोजिट बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो कैंडल है ये 5 EMA के ऊपर है, ठीक है, हमने ऊपर को देखना है और इसका जो लो है 5 EMA को टच ना कर रहा हो, तो हमारा स्टॉक सेलेक्ट हो चुका है, बहुत सिंपल है। अब उसके बाद हमने देखना है, वेट, सबसे पहले हमने क्या करना है, एक हमने ऐसे लाइन ड्रॉ कर देनी है, इसका लो प्लस इसका हाई, जो हाई है हमारे स्टॉप लॉस के काम आएगा क्योंकि हमने शॉर्ट करना है। और हमने देखना है कि ये जो इसका लो है ये कोई कैंडल ब्रेक करे नीचे को, इस कैंडल ने इसके लो को ब्रेक कर दिया तो इधर आपकी एंट्री हो जाती है। तो इधर आप करोगे शॉर्ट इस कैंडल पर और आपका जो स्टॉप लॉस होगा ये होगा ये, ठीक है, इसका जो हाई है। तो ये स्टॉक नीचे आया नहीं है, ठीक है, ये रिवर्स कर गया है। तो इस कैंडल ने हमारा स्टॉप लॉस हिट कर दिया है इस कैंडल ने। तो यहाँ पर हमारा एक ट्रेड लॉस वाला हो गया है। अब यहाँ पर ना आप एक चीज़ नोटिस करोगे, ये जो सारे कैंडल्स हैं ना ये सारे 5 EMA के ऊपर हैं। तो हम वेट करेंगे, ये जो कैंडल्स हैं इनके अगर लो ब्रेक होते हैं तो हमने उनके लो पर एंट्री लेना है। अब आप देखोगे ये जो रेड कैंडल है ना इसका जो लो है ये कैंडल ब्रेक कर देता है, इसको मैं रिमूव करता हूँ। और हमने इस कैंडल को क्यों सेलेक्ट किया, क्योंकि अभी ये 5 EMA के ऊपर है और इसका लो ब्रेक हो चुका है। हमने इन कैंडल्स को क्यों नहीं सेलेक्ट किया, क्योंकि इनका जो लो है किसी ने ब्रेक नहीं किया, ये ऊपर ही जाते रहे हैं, बट इस कैंडल के लो को इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया है। तो इसका जो हाई है ये हमारा हो गया स्टॉप लॉस। इसके नीचे जैसे ब्रेक होता है हमने इधर एंट्री ले लेनी है। मैंने आपको बताया था कि आपको वेट करने की जरूरत नहीं है कि कैंडल का क्लोजिंग हो, ठीक है, जैसे ही प्राइस लो को ब्रेक करता है आपने एंट्री ले लेनी है। उसके बाद आपके सामने प्राइस नीचे आया है। अब हम देखते हैं कि हमें क्या पॉइंट्स मिले हैं। अब यहाँ पर जो हमारा लॉस हुआ है इधर, ये लगभग हुआ है 12 पॉइंट्स का, ओके। और इधर हमें कितने पॉइंट्स मिले हैं, हमने टारगेट करना था वन टू थ्री का, राइट। तो हमको इधर मिल जाते हैं 32 पॉइंट्स के आसपास मिलते हैं। तो हमारा स्टॉप लॉस क्या है, वन सेकेंड, हमारा स्टॉप लॉस है लगभग नौ, नौ पॉइंट का मान लेते हैं। तो हमको आराम से वन टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड मिल जाता है। इधर हमको इधर शॉर्ट साइड में 32 पॉइंट मिल जाते हैं और हमारा जो स्टॉप लॉस है वो लगभग 8 से लेके 9 पॉइंट का है। अब यहाँ पर सवाल आता है कि आपको सब कुछ पता लग गया कि आपने एंट्री कैसे लेना है, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, टारगेट क्या होगा, हम स्टॉक कैसे सेलेक्ट करें। बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आपका दायरा क्या है, एफ एन ओ स्टॉक। तो आप क्या करोगे, मार्केट के स्टार्टिंग में आप देखोगे कि कौन से स्टॉक जो गेनर्स हैं ना, आप सिर्फ उन्हीं को ही ट्रैक करोगे, क्योंकि जो गेनर्स हैं वही 5 EMA के ऊपर होंगे। अगर तो आप लूजर सेलेक्ट करते हो तो वो 5 EMA के नीचे ही होंगे, है ना, ऑब्वियस सी बात है। तो आप जैसे मार्केट ओपन होता है तो आप गेनर्स को देखोगे, और जैसे मार्केट ओपन होता है और गेनर्स को आप सेलेक्ट करते हो तो आपको पता है बहुत सारे गैप अप होते हैं। तो जो गैप अप होते हैं ना, तो ज़रूरी नहीं सस्टेन करें या फिर ऊपर जाएं। कई बार क्या होता है कि गैप अप होता है और बूम नीचे। तो हमने ऐसे स्टॉक को प्रेफर करना है। आप हर बार ऐसे स्टॉक को सेलेक्ट कर पाओगे ये नहीं बोल रहा हूँ, बट हमारा जो टारगेट होगा ऐसे स्टॉक होंगे। अब मैं आपको निफ्टी और banknifty में कैसे ट्रेड करोगे वो बताता हूँ। हम्म, तो यहाँ पर मैंने banknifty सेलेक्ट कर लिया है। निफ्टी और banknifty का जो रूल्स है वो सेम ही रहने वाले हैं। तो आप सबसे पहले रूल्स को समझ लो कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। stocks के अंदर मैंने बोला था कि आप सिर्फ शॉर्ट करोगे, ठीक है, बाइंग करके काम नहीं करोगे। इधर आप शॉर्ट भी कर सकते हो और बाइंग भी कर सकते हो, बस एक कैच है, जब शॉर्ट करोगे तो जो टाइम फ्रेम होगा वो पाँच मिनट का होगा और जब बाइंग करोगे तो टाइम फ्रेम पंद्रह मिनट का होगा। और stocks के अंदर क्या था कि आपको दस बजे से पहले पहले ही आपने ट्रेड लेना है। यहाँ पर आप सारा दिन ट्रेड ले सकते हो, सारा दिन मतलब सारा दिन, कोई टाइम का लिमिट नहीं है। और जितने भी आप ट्रेड लेना चाहो जो ये सेटअप देता है आप ले सकते हो। सुभाषिस ने बोला था ये जो सेटअप है स्कैल्पिंग में बहुत अच्छा तरीके से काम करता है। तो अगर आप स्कैल्पर हो तो आप देखोगे कि बहुत अच्छे तरीके से काम करता है, ठीक है। अगर आप स्कैल्पिंग नहीं करते हो, सिर्फ बड़े मूव से ही कैप्चर करना चाहते हो, तब भी आप ये strategy का यूज़ कर सकते हो। स्कैल्पिंग करते हो वो तो अच्छी बात है ही। अब इतनी सारी चीज़ें बता दी हैं, लास्ट चीज़ रूल मैं बताता हूँ कि जब आप एट द मनी में option buying करते हो और मान लेते हैं एट द मनी का जो प्रीमियम चल रहा है वो लगभग तीन सौ रुपये का चल रहा है, ठीक है, तो आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो लगभग तीस से लेकर चालीस पॉइंट में हो जाना चाहिए। और एट द मनी का अगर प्रीमियम पाँच सौ है, ओके, तो आपका जो स्टॉप लॉस है पचास से लेके साठ पॉइंट में हो जाना चाहिए। इससे ज़्यादा आपको रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगेन आपको पता है nifty banknifty में कभी कभार स्टार्टिंग में ही पहले पाँच दस मिनट के अंदर ही जो कैंडल्स है बहुत बड़े बन जाते हैं, ठीक है। इसको मैं रिमूव करता हूँ। कैंडल्स बहुत बड़े बन जाते हैं, तो अगर आपको ऐसा सा कुछ मिलता है ना, बहुत बड़े कैंडल, और आपका सेटअप बोल रहा है आपको ट्रेड लेना है, तो आप ट्रेड नहीं लोगे क्योंकि आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है, स्टॉप लॉस है, वो अच्छा बैठेगा नहीं, तो आप उसको इग्नोर करोगे। आई होप आपको रूल्स समझ आ गए होंगे। यहाँ पर मैं बस अब मैं आपको एंट्री वगैरह बताता हूँ। अब यहाँ पर जो टाइम फ्रेम है वो पाँच मिनट का ही है, ओके, और जो चार्ट है ये banknifty का है। अब यहाँ पर आप देखोगे पहला ही कैंडल 5 EMA के ऊपर है, तो यहाँ पर आपने देखा ये इसका हाई है, ये इसका लो है, ये हमारा हो गया स्टॉप लॉस, और इस कैंडल ने इस लो को ब्रेक कर दिया है, तो इधर आपका एंट्री हो जाता है और ये आपका stop loss. Stop loss hit हुआ नहीं है, ये आपके डायरेक्शन में गया है। लगभग आपको ज़्यादा नहीं तो वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड मिल गया। और हम आगे चलें, इधर आपको ट्रेड मिलता है तो आपको ज़्यादा नहीं तो थोड़ा लॉस हुआ है या फिर ब्रेक इवन पर आप निकल सकते हो। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देखोगे लगभग तीन कैंडल 5 EMA के ऊपर हैं, बट इसका जो लो है किसी कैंडल ने, ये जो दो आगे कैंडल हैं इन्होंने ब्रेक नहीं किया। बट अगर हम इस कैंडल को देखें, ये जो बड़ा वाला कैंडल है इसको ले लेते हैं, ये 5 EMA के ऊपर है और इस रेड कैंडल ने इसको ब्रेक कर दिया है, तो ये आपका हो गया एंट्री और ये हो गया आपका ऊपर वाला लाइन स्टॉप लॉस।
तो इधर आपको ज़्यादा नहीं तो वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड मिल जाता है। अगर आप स्काल्पर हो तो आपको अच्छे पैसे बनेंगे, मैंने आपको बताया था इस strategy के अंदर। यहाँ पर मैंने आपको शॉर्ट साइड में बता दिया, शॉर्ट साइड में आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करोगे और ये जितने भी कैंडल थे ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम था। अब मैं आपको पंद्रह मिनट में बताता हूँ। अब यहाँ पर मैं banknifty में एक दो दिन पहले आ चुका हूँ। टाइम फ्रेम मैंने पंद्रह मिनट का ले लिया, ओके, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम। अब हमने वेट करना है कि कैंडल 5 EMA के नीचे कब क्लोज हो। तो यहाँ पर आप देखो क्लियरली सिर्फ एक ही कैंडल है जो 5 EMA के नीचे क्लोज हुआ है। तो इसको मैं रिमूव करता हूँ। इसका हमने हाई प्लस लो मार्क किया। अब हमने वेट करना है कि इसका हाई ब्रेक हो तब हम एंट्री लेंगे। तो आपका एंट्री इधर ही हो जाता है। मैंने बोला था आपको क्लोजिंग पर वेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसके जैसे ही इस लेवल के ऊपर जाता है प्राइस तो आप इधर ही एंट्री ले लोगे। ये आपका हो गया स्टॉप लॉस, ये आपका हो गया एंट्री। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो ज़्यादा नहीं तो कम से कम आपके डायरेक्शन में आपको one is to four five का तो रिस्क रिवॉर्ड मिल चुका है। इधर इधर आपका इतना सा स्टॉप लॉस है और इधर आपको इतना बड़ा मूव मिला है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आप फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।